Hello friends, welcome to bpsc darpan. सत्तरवीं bpsc का notification आ चुका है, जिसमें टोटल पोस्ट आपको उन्नीस सौ उनतीस रहने वाला है और लेवल नाइन के जो पोस्ट हैं, जो सबसे अच्छे पोस्ट जिसमें S D M, D S P आते हैं, वो सब पोस्ट की टोटल संख्या जो है छः सौ अठहत्तर है और लेवल सेवन की जो पोस्ट की संख्या है इसमें बारह सौ इक्यावन है। यह नोटिस है जो bpsc द्वारा डाला गया है, अभी हम उस पर भी चर्चा करेंगे। इससे पहले मैं बता दूं आपको, जो एसडीएम की पोस्ट है वो दो सौ है और डीएसपी की पोस्ट जो है एक सौ छत्तीस है, जो पहले से डिसाइडेड था। पहले से भी कई वीडियो में आप देख चुके हैं, मैं आपको बता चुका इतनी वैकेंसी आने वाली है। आज के इस नोटिस में आपको ये सब के सब मिल जाएंगे। यह ब्रीफ है, bpsc के ओर से दिया गया है। चलिए हम पहले उसे देखते हैं, फिर बात करेंगे एग्जाम का डेट क्या रहेगा, क्या सत्रह सेप्टेम्बर जो सत्रह नवंबर की डेट दिया है उसी डेट पर एग्जाम होगी या नहीं होगी। दूसरी चीज़, एग्जाम की फॉर्म आप कब से कब तक फिल करेंगे और इसमें और क्या बदलाव इस बार सत्तरवीं bpsc में किया गया है, हम उसके बारे में आगे बात करेंगे। पहले हम यह ब्रीफिंग देख लेते हैं जो bpsc द्वारा दिया गया है। bpsc की ऑफिशियल यह ब्रीफिंग है जिसे हम देखते हैं, जो bpsc के चेयरमैन के द्वारा दिया गया है, जिसमें सत्तरवीं bpsc से related A to Z update आप लोगों को दिया है। यह कितनी वैकेंसी है, किस किस पोस्ट पर कितनी वैकेंसी है, टोटल कितनी वैकेंसी है और इसमें इसकी notification कब तक आ जाएगी ऑफिशियल और फॉर्म कब से स्टार्ट हो जाएगा फिल होना। तो चलिए हम यहाँ पर पहले इस नोटिस को देख लेते हैं, इस ब्रीफिंग को देख लेते हैं। ब्रीफिंग में साफ साफ उन्होंने लिखा है, एकीकृत सत्तरवीं संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा के माध्यम से उम्मीदवारों को चयनित करने के लिए सत्रह विभागों के द्वारा विभिन्न पदों के लिए कुल उन्नीस सौ उनतीस पदों हेतु अधियाचना प्राप्त हुई है, जिसमें से अनारक्षित श्रेणी के उम्मीदवारों के लिए मतलब जनरल कैटेगरी के लिए सात सौ निन्यानवे, महिला के लिए छः सौ चार, स्वतंत्रता सेनानी के नाती पोते के लिए जो स्वतंत्रता सेनानी से रिलेटिव है उनके लिए चौंतीस और दिव्यांग के लिए छियासठ पद है। उन्होंने शॉर्ट में ब्रीफिंग दिया है और उसी के अकॉर्डिंग आप सब सकते हैं उन्नीस सौ उनतीस पद है, तो इसी के अकॉर्डिंग बीसी, ईबीसी, एससी, एसटी सबको पद दे दिया गया। हाँ, इस ब्रीफिंग में एक चीज़ और बताया गया है जो मैं आपको यहाँ पहले बता देता हूँ कि यह जो पचास प्रतिशत आरक्षण के अनुसार बनाया गया है रोस्टर, क्योंकि पैंसठ प्रतिशत का जो बनाया गया था बिहार सरकार के द्वारा, जो सुप्रीम कोर्ट में पहुंच गया है। अब सुप्रीम कोर्ट के जो अभी इन मतलब कहा जाता है जजमेंट तो नहीं आया है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट द्वारा जो एडवाइस दिया गया है गवर्नमेंट को, आप पचास परसेंट के अनुसार ही करें जब तक जजमेंट नहीं आता है, डिसीजन नहीं आता है सुप्रीम कोर्ट का तब तक। हाँ, तो उस पर ब्रीफिंग में यह भी चेयरमैन साहब ने बताए हैं कि यदि सुप्रीम कोर्ट से डिसीजन हो जाता है सिक्सटी फाइव परसेंट वाली, तो हम पुनः इस जो आपके पास जो रोस्टर बना है फिफ्टी परसेंट उसे हम चेंज करके सिक्सटी फाइव वाले कर देंगे। अभी हम जो बनाए हैं रोस्टर वो फिफ्टी परसेंट वाले हैं। तो चलिए आगे देखते हैं किस पोस्ट के लिए कितनी वैकेंसी है। यहाँ पर देख सकते हैं अनुमंडल पदाधिकारी वरीयता उप समाहर्ता बिहार प्रशासनिक सेवा के लिए जो एसडीएम का पोस्ट है, लेवल नाइन का पोस्ट है, टोटल दो सौ पोस्ट है, जैसे मैं अपने पिछले वीडियो में भी आपको बता चुका हूँ। डीएसपी के लिए जो पोस्ट है वो भी लेवल नाइन की है, एक सौ छत्तीस है। फिर आपको राज्य कर आयुक्त जो बिहार वित्त सेवा के पोस्ट है वो भी लेवल नाइन के पोस्ट है, एक सौ अड़सठ वो पोस्ट है। विभिन्न विभाग के पद जो लेवल नाइन के हैं, जो अच्छे पोस्ट bpsc में माने जाते हैं, वो टोटल एक सौ चौहत्तर है। उसके बाद ग्राम विकास पदाधिकारी की सबसे ज़्यादा वैकेंसी है लेवल सेवन में, जो तीन सौ तिरानवे है। राजस्व अधिकारी की लेवल सात सेवन में दो सौ सतासी है। आपूर्ति निरीक्षक इसके लिए लेवल सेवन की भी वो पोस्ट है जो दो सौ तैंतीस है। प्रखंड अनुसूचित जाति एवं जनजाति कल्याण पदाधिकारी और जो रिलेटेड है टोटल एक सौ पच्चीस वैकेंसी हैं। इसके बाद साथ साथ यहाँ देख सकते हैं और बहुत सारे पद जो एक्चुअली पता है आपको, मैं बता चुका हूँ, पर मैं सत्तर सत्रह अलग अलग डिपार्टमेंट से वैकेंसी आई है, तो उन सभी डिपार्टमेंट में थोड़े थोड़े वैकेंसी उस सबको मिला करके जो लेवल सेवन की वैकेंसी है वो दो सौ तेरह है। टोटल उन्नीस सौ उनतीस वैकेंसी आ चुकी है। इसके साथ ही bpsc द्वारा और कहा गया है कि यदि किसी डिपार्टमेंट से, कुछ डिपार्टमेंट और है जहां से उनके पास वैकेंसी आनी बाकी है, यदि वो आते हैं तो हम एग्जाम से पहले यदि वैकेंसी आ जाती है तो हम इसी एग्जाम में उसे सत्तरवीं bpsc में ही उसे ऐड कर देंगे। इसके साथ ही उन्होंने जो बात किए हैं, जो मेन जो मैं पहले ही आपको बता चुका हूँ, लेवल नाइन की टोटल पोस्ट और लेवल सेवन की टोटल पोस्ट, इन्हीं दो टाइप की पोस्ट है उनके पास। अब रही सवाल exam date और नोटिफिकेशन की, जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ जाए, या तो प्रेस ब्रीफिंग थी और फॉर्म भरना स्टार्ट हो जाए, तो उनका कहना इसी वीक में आपको नोटिफिकेशन आ जाएगी और फॉर्म भरना स्टार्ट हो जाएगा। फॉर्म भरने के लिए कम से कम इक्कीस दिन या तीस दिन भी दिया जा सकता है, लेकिन कम से कम इक्कीस दिन आपको मिलेंगे। और exam date की बात की जाए तो एग्जाम जो आपकी डेट सत्रह नवंबर की जो है उसी डेट पर होगी। अभी तक उसमें कोई चेंजिंग की उम्मीद नहीं है। हाँ, ये कन्फर्म नहीं है, याद रखिएगा यह टेंटेटिव डेट है, लेकिन अभी भी नाइन्टी परसेंट चांस है कि इसी डेट पर एग्जाम होगा। और आप अपना जो प्रिपरेशन है इसी डेट के अनुसार ही सत्रह सितंबर सत्रह नवंबर के अनुसार ही अपना प्रिपरेशन आप करते रहें।
और मैं यहाँ पर आप लोगों को एक चीज़ और बता देना चाहता हूँ कि मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में जो अभी तक पिछले दस वर्षों में, पिछले दस साल में किस किस सब्जेक्ट से कितना कितना क्वेश्चंस पूछा गया है एवरेज bpsc में, और साथ ही जैसे हिस्ट्री से मान लेते हैं कि टोटल जो है तीन सौ क्वेश्चन पूछा गया है दस साल में, ये जस्ट इमेजिन करता रहा हूँ, बता रहा हूँ आपको एग्जाम्पल। तो फिर इसमें से किस किस चैप्टर से कितना कितना क्वेश्चन पूछा गया है, जिससे हमें एक एवरेज आइडिया मिल जाए कि हमें किस टॉपिक को पढ़ना है। फिर इसी तरह से ज्योग्राफी, साइंस और साथ साथ करंट अफेयर्स का भी। तो यह हमारा नेक्स्ट वीडियो में अपलोड हो जाएगा। हमारे द्वारा दिया गया यह इन्फॉर्मेशन आपको यूजफुल लगा हो तो उसे लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स को शेयर कीजिए और आप इस चैनल पर नए हैं तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। जय हिंद।